आज हमारे पास यह एक ग्लूगन आईयर इसकी थी इसको वार्टिट में कहीं आसरास दूर तक अलिमेंट नहीं मिलने के विज़े से वह प्रेशान था उसमें मिश्के जिकर गया मेरा दोस्त है कि इसको मैं कैसे ठीक करूँ तो चलिए आज हम इसको ठीक करते हैं इसको मैंने पहले से ही खोल लिया है और यह आपको मैं दिखाता हूँ यह अलग कर लेते हैं इस तरह से इसको हम उठाते हैं इसको एक रिंग होता है इसके आदे लगाए तो इसको ब्लू स्टिक इसमें फसी हुई है तो वह फसी रहेगी अब देखना यह है कि इसमें अलिमेंट कैसे मेरे पास यह 10W का element है इसको मैं आज इसके अंदर fit करके देखता हूँ वैसे पर ग्लिवन में 20W, 40W का element लगते हैं लेकिन आज हम यह करके देखते हूँ यह काम करेगा यह नहीं करेगा चलिए आज हम इसको fit करते हूँ यह इसके अंदर नहीं जा रहा इसके सुराकों थोड़ा खुला कर लेते हैं प्रेती से रगड के या प्लास की मदद के हम देखते हैं क्या कर सकते हैं यह काफी hard है इस तरह से नहीं मानेगा यह चलिए इसको रेकिशे रगड़ा थोड़ा इसका हलका सा space हमने लूज करना है कोशिश तो करनी चाहिए एक तरफ से उंचा नीचा है हम इसको इस side से डाल कर देखते हैं इस तरह से हमने इसको jam कर लिया है यह wire लगा के इसका हमने जवार कर दिया देखें दो टुकड़े wire के लगा के हमने इसको इस तरह से fit कर लिया है यह देखें अब इसके connection करने बाकी है वह करके इसको हम चेक करें गिरिंग इसमें लगा के इस तरह से यहां इसको दुठा देते हैं यह wire हम नहीं से निकालेंगे अब थोड़ा सा यह टुकड़ा प्लास्टिक के step जो stand होते हैं इससे touch हो रहा था थोड़ा सा हम देख लेते हैं अब gap सही है कहीं यह touch नहीं होगा अब इसकी wire लेते हैं यह इसकी में लिए इस तरह से हमने इसके दोनों wire यह कस लिए कसने के बाद इसमें यह आपस में short नहों उसके लिए एक clip होता है यह अंदर से metal होता है इसमें aluminium वगरा कुछ ऐसी चीज़ होती है जिसको हम इसके अंदर डालके इस तरह से प्लास्टिक कर लेते हैं देखेजिए थोड़ा सा मैंने जोर लगा दिया तूट भी गया लेकिन कोई ऐसी बात नहीं है हमारा main हिस्सा बचा हुआ इसलिए आप से कह रहा हूं कि आप थोड़ा ध्यान रखिए अगर अपनी wire को इस तरह से हम यहां इसमें बिठा देंगे अब हम यह गन का यह point लगाने के लिए करते हैं इसका एक spring होगा जो इसमें लगता है स्ट्रिंग को हम यहां पर लगाते हैं इसमें डाल देते हैं इधर से इसके अंदर लगाएंगे glue stick को इसके उपर लगाते हुए देखे इसमें थोड़ा सा slow करना पड़ता है काम कोई एक चीज को अगर हम fit कर रहे हैं इसको थोड़ा इधर दर करेंगे तो बाकी wire भी हिल जाती है खास काम है नहीं इसके अंदर कुछी यह spring लगाना है इसको आपने प्लोड देना है spring को यहां टेक कोईंट दे रखा है उसके अंदर डाल देना है यह हमारा रोके हो गया चलिए अब इसके स्पूकस पर दोस्तों कोई भी वीडियो हो चाहे आपने पहले देखा हो मेरा हो या किसी और का हो वीडियो को पूरा देखना चाहिए पता नहीं किस में आपको कोई ऐसा पॉइंट मिले जो आपको पहले से मालूम नहीं होता इसलिए प्लीज वीडियो को पूरा देखें घर वीडियो में एक नया पॉइंट होता है जो बनाने माला वीडियो गुनाता है वह अपना कुछ ना पॉइंट इसमें रखता जो आपके काम का होता है देखिए फ्रेंट्स यह हमारा अच्छे से काम कर रहा है यह देखिए गरम हो चुका है और बहुत बढ़िया से यह ग्ल्यू छोड़ रहा है इसमें यह देखिए पहले कोई कलर स्टिक लगाई होगी उन्होंने जिसका रंग आ रहा है तीच्छे हमारी यह बाइट स्टिक है देखिए पूरा सही तरीके से काम कर रहा है यह देखिए बहुत अच्छे से ग्ल्यू आ रही है मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आप इस चैनल पर नहीं आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए थैंक्यो बेरी मच्छ आपका बहुत बहुत धन्यवाद शक्ति डेट में आपका स्वागत है